जी viewers welcome back Healthy Morning हम अब बात कर रहे थे ग्लोबल वार्मिंग पे। तो ग्लोबल वार्मिंग सबसे पहले तो ये टर्म क्या है और ये हमें किस तरह इफ़ेक्ट करे? सर ग्लोबल वार्मिंग को हम डिफाइन कैसे करेंगे? मतलब ऐसा लग रहा है जैसे पूरी दुनिया एक साथ गर्म हो रही है।
ग्लोबल वार्मिंग को अगर जिसे ऐसे ले मैन ले मैन के तौर पे मैं एग्जांपल दूँगा ताकि लोग समझ सकें इसको बड़े ईज़िली। हमारे जो डिफरेंट गैसेस हैं जिससे कंपोजिशन डिफरेंट गैसेस कंपोजिशन से हमारे उन्होंने हमारी अर्थ को वो किया हुआ है सर कवर किया हुआ है। जो ज़ाहिर नेचर ने एक बनाई है कि ऑक्सीजन ट्वेंटी परसेंट है कार्बन डाइऑक्साइड इतने परसेंट है। तो कार्बन डाइऑक्साइड की जो एक कंसंट्रेशन है या परसेंटेज है अगर उससे वो ज़्यादा हो जाती है तो वो एक प्रॉब्लम करती है जाके अफेक्ट करती है आपकी डिफरेंट लेयर्स को जो कि गैसेस की लेयर्स है नाइट्रोजन की परसेंटेज ज़्यादा हो गई।
सही।
तो उसमें कुछ रेज़ आपकी आती हैं जैसे ओजोन आपकी डिप्लीट हो गई तो जनाब जी कॉस्मिक रेज़ आ गई अल्ट्रावायलेट रेज़ आ गई जिससे आपके प्रॉब्लम्स आ जाती हैं स्किन के। इसी तरीके से जो ग्लोबल वार्मिंग है जो कार्बन डाइऑक्साइड जब ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाती है जब अल्ट्रावायलेट रेज़ आती हैं और जो वापस जाना चाहती हैं वापस रिफ्लेक्शन रिफ्लेक्शन दो तीन प्रोसेस हैं वापस जाती हैं अक्स उनका जाता है तो ये जो कार्बन डाइऑक्साइड है ये क्योंकि इस कंसनट्रेशन ज़्यादा ये ट्रैप कर लेती है। ये ट्रैप करके हीट जो ऑलरेडी प्रोड्यूस हमारी अर्थ कर रही है जो पूरा ग्लोब कर रहा है वो ट्रैप हो जाता है उसी के अंदर।
ये ग्रीन हाउस इफ़ेक्ट की तरह की चीज़ है।
जी जी बिल्कुल। जस्ट लाइक जैसे तो वार्म हो जाता है तो ग्लोबल आपका ऐसा ऐसा इंक्रीज वार्म होना। जब जैसे ही वार्म होगा तो आपके ग्लेशियर्स पिघलेंगे ग्लेशियर्स पिघलेंगे तो आपका वाटर फ्लड ज़्यादा आएगा वाटर ज़्यादा आएगा सी लेवल राइज होगा तो इसके इम्पैक्ट आगे बहुत ज़्यादा हैं।
फ्लड जाएँगे।
तो हम्म,
अच्छा चलिए ये तो गर्म हो गया। ठंडे में बहुत ठंडा क्यों?
ठंडे में?
सर्दी में विंटर में बहुत विंटर्स क्यों?
नहीं नहीं वो देखें वेदर पैटर्न चेंज हो गया ना जिसकी अभी हम बात कर रहे थे वेदर पैटर्न की चेंज आ रहा है। आपका मानसून का जो जब चलता है जब हवाएं चलती थी वो वेदर पैटर्न ये था कि right from Pakistan up to India और अप टू the far east ये जाता था Indonesia Malaysia Papua New Guinea तक ये पूरा कवर करता जाता था। अब ये पैटर्न चेंज हो रहा है it's moving it's not going directly in that way it's moving towards Pakistan. तो ये वेदर पैटर्न जो चेंज हुआ है ये आपकी सारी जो कंसनट्रेशंस डिफरेंट कंसनट्रेशंस हैं क्योंकि डिफरेंट लेयर्स चल रही होती हैं डिफरेंट गैसेस की हमारे ऊपर भी जो कुदरत ने बनाया हुआ है। अगर कभी आपको हम सबको इत्तेफाक हुआ है प्लेन्स पे सफ़र करने का जब अबव टेन थाउजेंड या ट्वेंटी थाउजेंड जाते हैं तो आपको नीचे जब क्लाउड्स नज़र आते हैं तो अगर आप खिड़की पे बैठे हैं उस वाली सीट पे आप नीचे देखें क्लाउड्स की एक फॉर्मेशन चल रही होती है। That's clouds formation in certain layer it's not like that के जो ऊपर से लेके नीचे तक आपको मिलेंगे।
हाँ।
तो वो जो लेयर्स हैं these are actually the different composition of gases. वो जो गैसेस हमने चेंज कर दी हैं आपका वेदर पैटर्न उन पे बेस करता था कि जी इधर अब सर्दियाँ आएंगी इधर अब गर्मियाँ आएंगी जो कुदरत ने बनाया हुआ था आपका प्लानट, वो सारा कुछ सारा कुछ आप चेंज कर रहे हैं आपकी आपके अपने ही इफेक्ट से, अपने ही एक्टिविटी से। तो इसकी वजह से जब आपका पैटर्न, ये वेदर पैटर्न चेंज होते हैं, तो आपका जो वो इलाके जहाँ पहले आप गर्मी और या माइल्ड टेम्परेचर की आप बात करती थी, वो या तो बड़ा लोएस्ट टेम्परेचर को फील कर रहे होते हैं या हाईएस्ट टेम्परेचर को फील कर रहे होते हैं। और पिछले दिनों लाहौर में जैसे अभी हम बात कर रहे थे
हम्म।
हम्म।
वक्फे में कि लाहौर में एक दिन बर्फ़बारी होगी, लोग इंजॉय कर रहे थे। और अभी पिछले दिनों ये मुझे असद बता रहे थे कि he was in Dubai और वहाँ गर्मियों में बड़ा इन्होंने देखा, हाँ सर्दी फील हो रही थी, यानी कि आप
सर्दी सर्दी फील हो रही थी वहाँ लोगों को, लोग खुद परेशान थे कि ऐसा क्यों हो रहा है। और मैं आपको बताऊँ कि अभी जो 2010 का एक सर्वे है जिसमें बताया गया कि पाकिस्तान के पांच जो बड़े शहर हैं जिसमें लाहौर और लाड़काना सर फहरिस्त पर हैं, ये 28 शहरों के टॉप में आए, मतलब लिस्ट में आए जहाँ पर हाईएस्ट टेम्परेचर रिकॉर्ड किया गया है। और अभी जब ब्रेक में मैं आपको बता रहा था कि जो पाकिस्तान का मोहनजोदड़ो है इसके अंदर 53.5 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर रिकॉर्ड किया गया है और आने वाले 20 से 30 सालों में ये और बढ़ेगा अगर हमारी प्रैक्टिसेस यही रही।
हम्म
और जो मैंने आपसे पहले बात की कि डबल इम्पैक्ट जो है
सर इस साल कितना टेम्परेचर एक्सपेक्ट किया जा रहा है?
ये तकरीबन चार से पाँच छः तक और जाएगा, बिल्कुल बढ़ेगा।
डिग्री और बढ़ जाएगा।
और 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 इसका डबल इम्पैक्ट जो मैंने आपसे पहले बात की जो कि
सिक्सटी तक गया ये।
हम्म
जाएगा बिल्कुल, अगर यही और डबल इम्पैक्ट आ रहा है ना, एक तो वो जो डेवलप कंट्रीज हैं उनकी जो क्लाइमेट चेंज हो रहा है उसका इम्पैक्ट हमारे मुल्क पर आ रहा है, और जो हमारी अपनी प्रैक्टिसेस हैं जो हम अभी जा रहे हैं फ्यूचर में, उनका उसका इम्पैक्ट भी हम पे फ्यूचर में पड़ेगा। और फिर पता नहीं क्या होगा, अल्लाह को पता है कि क्या हमारा बनेगा।
सर जब हंड्रेड होने होने लगेगा, मतलब सिक्सटी तक तो पहुंच गया, फोर्टी रह गया, मतलब माशाल्लाह जो हमारी स्पीड है, probably because things and everybody will be boiling.
फिर वो डे ऑफ जजमेंट, फिर वो डे ऑफ जजमेंट होगा। बिल्कुल। हम्म
इसके लिए हमें अपनी जो हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी इसमें तब्दीली लानी पड़ेगी। देखिए अगर ये अंडरस्टूड बात है, अगर ज़माने के साथ तब्दीली नहीं आती तो वो लोग, वो कौम पीछे रह जाती है, ये तो हम मानते हैं। और अगर अब अगर माहौल चेंज हो रहा है, क्लाइमेट चेंज हो रहा है, और अगर हमने अपनी प्रैक्टिस चेंज नहीं की तो हम नुकसान उठाएंगे, डेफिनेटली अंडरस्टूड बात है।
अच्छा ठीक है, ये सब बात हो गई, हम अपनी प्रैक्टिस क्या चेंज करें सर? सब हम सब अभी एक बात गौर से सुने।
जी, प्रैक्टिस अगर आप कहते हैं, मैं तो ये कहूँगा सबसे पहले जी प्लांट ट्रीज, दरख्त लगाएं, दरख्तों को मत काटें, दरख्तों से प्यार करें, दरख्त ये आपकी जो माहौल को बचाने के लिए <laughs> नहीं देखें उसके लिए भी आप प्लान कर सकते हैं।
दरख्त लगाएं, दरख्त नहीं काटेंगे तो लकड़ी कहाँ से आएगी, गैस नहीं आती, चूल्हा चलाना है,
पहले भी वो दरख्त होते थे। आपको मैं बताऊं कि अगर आप आ, मैंने रूरल कम्युनिटीज़ के साथ काम किया हुआ है कोस्टल एरियाज़ में, रूरल कम्युनिटीज़ का जहां आप तालीम की शरह बिल्कुल ज़ीरो है, मैंने वो जगह भी देखी है जहां आपको दीनी तालीम भी नहीं है उन लोगों के पास, बट they are जी हम बाय नेम मुस्लिम हैं, वो इतने सस्टेनेबल तरीके से इन फॉरेस्ट पे डिपेंड करते हैं। उनको पता है कि हमारी पिछली दस नस्लें इस फॉरेस्ट पे डिपेंड करती हैं और अगली दस नस्लों ने भी करना है। मेरा कहने का मतलब ये है कि जब आप उसको यूज़ करेंगे कमर्शियल लेवल पे, आपका फॉरेस्ट एक दिन में ख़त्म हो जाएगा। जो आपकी रूरल कम्युनिटीज़ हैं उसको वो यूज़ कर रही हैं फ्रॉम बहुत डिकेड से और आगे तक उन्होंने सेंचुरी से कर रही हैं और सेंचुरी तक उन्होंने लेकर जाना है। उनको पता है कि आज हमने इतने दरख्त काटे हैं, हमारी यूज़ इतनी है।
इतने प्लांट करें।
फॉर एग्जांपल मैं जो हमारे फिशरमैन हैं, बट उनका क्या पैटर्न होता था जब वो फिशिंग के लिए जाते थे कि जी उन्होंने जुमा और हफ्ता छुट्टी करनी होती थी, इसका मतलब फ़िश पे प्रेशर नहीं है। और उसके बाद तो सुबह जाते जो शैलो वाटर्स की फिशिंग होती है वो सुबह जाते थे, शाम तक वापस करके फिशिंग आ जाते थे। अब क्या हो रहा है, जब से कमर्शियल फिशिंग स्टार्ट हुई है इतना ज़्यादा फिशिंग के ऊपर प्रेशर आ गया है, आपका स्टॉक खत्म हो रहा है फिश का जो पाकिस्तान का। तो कहने का मतलब ये है कि सबसे पहले आप प्लांट ट्रीज़ प्लांट करें, ट्रीज़ से लव करें ज़्यादा से ज़्यादा जो है, ताकि वो कार्बन डाइऑक्साइड कंज्यूम हो, जो उस लेवल की बात करें, ग्लोबल वार्मिंग की हम बात करें वो कम हो। और ये वन ऑफ the, और दूसरा बाकी इंडिविजुअल बिहेवियर हमें अपने आप को बहुत चेंज करना होगा एज ए पर्सन। हर किसी को ये फील करना होगा कि जी ये मेरी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि मैं ना करूं, ये ऐसे मैं चीज़ ना करूं कि जिससे दूसरे को असर पड़े।
सही। अच्छा सर, अब आप थोड़ा सा बता दीजिए कि आप being a part of WWF आप क्या सजेस्ट करते हैं?
देखिए, मैं भी यही कहूँगा कि जितनी ज़्यादा प्लांटेशन होनी चाहिए वो बहुत अच्छी बात है। मेरा तो मैं तो हर फोरम पे ये कहता हूँ कि जो इंडिविजुअल एक्ट है अगर वो चेंज हो जाए, हर बंदा अपनी ज़िम्मेदारी समझे और उसको निभाए, तो एक बहुत बड़ा रेवोल्यूशन पाकिस्तान में आ सकता है। मतलब हमारी जो कॉमन प्रैक्टिसेस होती हैं वो अगर हम चेंज कर लें, लाइक एनर्जी कंजर्वेशन की मैं बात करूँ, इसका भी देखिए हम अगर अपना फुटप्रिंट रिड्यूस कर लें, हम उसको कम कर लें इंडिविजुअली लेवल पे, तो डेफिनेटली एक चेंज आ जाएगा। बड़े पैमाने में पॉलिसी बनाएं, उसको इम्प्लीमेंट करें, उसमें रिसोर्स आया हो आपके, शायद वो चेंज ना आए। लेकिन अगर इंडिविजुअली एक्ट, या आज जितने लोगों ने ये प्रोग्राम सुना है, हमारी बातें जिन्होंने सुनी है, अगर वो हर बंदा दूसरे बंदे को जाके अवेयर कर दे कि वो आज क्या सुनकर आया है, क्या चेंज करना चाहिए, और अगर उनमें बदलाव आता है, लाइक अगर सौ लोगों में बदलाव आता है आज के इस एक प्रोग्राम से, तो ये भी बहुत बड़ी अचीवमेंट होगी हमारी। अगर उनकी प्रैक्टिसेस में चेंज आ जाए, उनकी जो हैबिट्स उन्होंने बनाई हुई उसमें चेंज आ जाए, तो ये हमारे लिए बहुत बड़ी अचीवमेंट होगी इंशाअल्लाह।
इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह।
इसके अलावा कोई जादू नहीं है कि छड़ी से फूके और सब कुछ बदल जाए, ये नहीं हो सकता।
मतलब ये सब हमारा बिहेवियर पैटर्न ही है इन the first place, deforestation जो हो रही है वो, और दूसरा हमारा जो पर्सनल बिहेवियर है वो, ये सब चीज़ें जो है हमारे एनवायरनमेंट को अफेक्ट कर रही हैं और ये सब चीज़ें अभी भी हम रोक के सही कर सकते हैं, सही कर सकते हैं
बिल्कुल। बिल्कुल कर सकते हैं,
बिल्कुल बिल्कुल जी बिल्कुल, रिवर्स भी
और रिवर्स भी कर सकते हैं अगर ज़्यादा से ज़्यादा प्लांटेशन कर
बिल्कुल कर सकते हैं,
हो सकता है।
ली जाए तो।
बिल्कुल।
बिल्कुल सही, बिल्कुल सही।
तो प्लीज़ दरख्तों से और पौधों से प्यार कीजिए और जितना जितना हो सके उनको लगाइए, उनका ख्याल रखिए। डिफॉरेस्टेशन जितना अवॉइड कर सकते हैं की जाए। व्यूअर्स, यहाँ पे हमारा जो आज हमने बात करने की कोशिश की इन्वायरमेंट पे, अच्छे Healthy इन्वायरमेंट पे जो हमें और हमारी आने वाली नस्लों को डेफिनेटली चाहिए। और अगर हमने अभी से ख्याल नहीं किया तो हम तो सफ़र कर ही रहे हैं और वो डे बाय डे वो सफ़रिंग जो है वो बढ़ती जाएगी और आने वाली जो नस्लें हैं वो और ज़्यादा सफ़र करेंगी। तो we have to take care of it from this moment on. यहाँ पे हमारे प्रोग्राम का वक्त बिल्कुल ख़त्म हो गया है। Sir thank you so much for coming, बहुत बहुत शुक्रिया आपके आने का। Sir thank you so much for coming, आप दोनों के आने का बहुत बहुत शुक्रिया।
बहुत शुक्रिया।
व्यूअर्स, यहाँ पे आप हमें ईमेल कर सकते हैं healthy morning at health dash T V dot T V और फेसबुक पे healthy morning with doctor Rafya के पेज पे। यहाँ पे आप लोग हमसे बात करते हैं। अभी वक्त हो गया है हमारे प्रोग्राम के ख़त्म होने का। कल हम फिर हाजिर होंगे अच्छी अच्छी बातें लेके। Health TV देखते रहेगा। अल्लाह हाफिज़।